हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि avengers endgame मूवी में जो Captain Marvel है वो thanos से इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों है, क्यों वो thanos जिसके पास छः के छः इन्फिनिटी स्टोन्स थे उसे भी टक्कर दे देती है एंड बहुत ही आसानी से उसे ओवरपावर कर देती है। ठीक है, अब जब मैंने इस सीन को पहली बार देखा था थिएटर पे तब मुझे बहुत ही ज़्यादा अजीब लगा था। मैं मतलब लिटरली मेरे पास कुछ शब्द नहीं थे बोलने के लिए कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। एक दो दिन पहले आई हुई एक लड़की जो कि कुछ ही दिनों के लिए सुपर हीरो बनी है वो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकती है। दो दिन के लिए नहीं, बस ये हुई मतलब कि मूवी में आई है, खैर जो भी हो। तो उस टाइम पर तो मुझे ये पता नहीं चला था कि आखिर Captain Marvel इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्यों है, लेकिन जब मैं अब जाके मैं इतने सालों बाद एक बार फिर से avengers endgame मूवी को देख रहा हूँ तो अब जाके मुझे रियलाइज़ हुआ कि आखिर क्यों Captain Marvel Thanos से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी इस सीन में। ठीक है, तो अब इस सीन को मैं एक बार पहले से ब्रेक डाउन कर देता हूँ ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो। तो पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि पूरा फाइट वगैरह हो जाता है। फाइट के बीच में हम लोग देखते हैं कि जो इन्फिनिटी गॉन्टलेट है उसे Captain Marvel लेके क्वांटम टनल के अंदर जाने ही वाली होती है, बट सॉरी Thanos आके वो क्वांटम टनल डिस्ट्रॉय कर देता है अपने कॉप्टर ब्लेड जो भी था उस शॉट के ज़रिए। फिर हम लोग देखते हैं कि एक एक करके तीनों के तीनों जो बिग थ्री थे, ironman, thor, than, thor and captainamerica, तीनों मिलके इसे हराने की एक बार फिर से कोशिश करते हैं गॉन्टलेट को उससे हटाने की, बट Thanos कामयाब हो जाता है गॉन्टलेट को पाने में एक बार फिर से, एंड वो उसे विल्ड भी कर लेता है, उसके हाथ में वो पैन भी लेता है। एंड हम लोग इस सीन पे पर्टिकुलर इस सीन पे हम लोग देख सकते हैं कि जो Thanos है उसके पूरे शरीर में जो पहला वाला इफेक्ट हमने देखा था Avengers इन्फिनिटी वॉर मूवी में, जब कोई भी गॉन्टलेट को पहनता है तो उसके नसों में हम लोग पावर्स को बहते हुए देख सकते हैं, लिटरली खून की जगह हम लोग पावर्स बहते हुए देख सकते हैं, वो भी रंग बिरंगे कलर में, रेनबो कलर में हम लोग देख सकते हैं। तो इस सीन में भी हम लोग सिमिलर ऐसा ही इफेक्ट देखते हैं, but at the last moment जब वो स्नैप करने ही वाला होता है तभी हम लोग देखते हैं Captain Marvel पहुंच जाती है एंड वो उसे रोक देती है। बट यहाँ पर एक चीज़ गौर करने वाली बात यह है कि Captain Marvel जब आके उस गॉन्टलेट को पकड़ती है तो वहाँ पर एक्चुअली जो पावर्स है ना, इन्फिनिटी स्टोन्स के जो पावर्स है वो बेसिकली Thanos की तरफ अब नहीं जा रहा है, वो जा रहा है Captain Marvel की तरफ। Captain Marvel पहले से ही ग्लो कर रही थी, बट अभी उसका जो पावर जो ग्लो था वो अभी येलो ब्लू से लेके अलग अलग डिफरेंट कलर्स भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है, एंड सारे के सारे पावर्स उसकी तरफ ही जा रहे हैं। लेकिन वहीं पर अगर हम लोग फिर से ध्यान दें Thanos की तरफ, तो Thanos के शरीर में जो पहले जो नस के अंदर वो डिफरेंट कलर्स बह रहे थे, अभी वो पावर्स उसके अंदर नहीं है। तो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर Captain Marvel एक्चुअल में सिक्स इन्फिनिटी स्टोन्स के जितने पावर्स है उससे भी वो इस्तेमाल कर रही थी Thanos के अगेंस्ट। एंड यही कारण है कि जब Thanos हेडबट देता है Captain Marvel को, तब Captain Marvel को घंटा कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, यही रीज़न है। तो हाँ, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।